हेलो, गुड इवनिंग, नमस्कार, आप सभी का मेरे योट्योब चैनल पर स्वागत है, I hope आप सभी अच्छे होंगे active voice, passive voice हमने start किया था, एक class हम इसकी कर चुके हैं, उसमें हमने present indefinite के बारे में पढ़ा था, कि कैसे उनको हम change करेंगे ठीक है, active से आप passive के अंदर उनको कैसे change करेंगे, आज हमारी ये second class है, इसमें हम present continuous के बारे में पढ़ेंगे कि इसको हम active से passive में कैसे change करेंगे तो सबसे पहले देखिए रूल देखिए आप present continuous आपका कैसे होता है present continuous का active voice क्या होगा subject plus ismr plus verb की first form plus ing plus object यह होता है इसके active voice में और जब हमें इसको change करना है passive में then क्या होगा हमारा object आएगा आगे object plus ismr plus being add होगा इसके अंदर being plus third form क्योंकि passive voice में सब में third form आती है और plus में यह आपका subject अब देखिए कैसे change करने है first example है यहाँ पर the pn is ringing the bell यह आपका subject है यह आपकी helping verb है यह verb है आपकी और यह हमारा object है ठीक है अब यह आ गया आजाएगा object आ गया है तो the bell is ठीक है क्योंकि bell आपका kyan singular है तो आपका is आएगा is mr का ही थे आप सब को पता है कि is किस कसाथ आएगा m किस के साथ आएगा r किस के साथ is आता है हमारा singular के लिए m आता है आपका i के साथ आएगा सिर्फ और r आता है we, you, they and plural तो यहाँ पर जो the bell है हमारा यह क्या है singular है तो इसलिए यहाँ पर is ही use होगा हमारा is आप साथ में लगेगा आपका being is being रिंग की third form होती है रंग रंग बाइदा यह subject आपका इधर आ जाएगा the bell जो object होता है अब जो हमारी is mr है वो किसके according लगेंगे इस object के according लगेंगे ठीक है यह object दा बेल एक ही घंटी है तो यह आपकी क्या है singular है तो it means यहाँ पर is आया है हमारा next है हमारा she is writing a book she is writing a book अब देखिए a book यह आ गया जाएगा तो a book क्या है हमारा singular है तो it means यह जाएगा साथ में is being right की third form क्या होती है written by she को हम change करेंगे हर में ठीक है next आपका है I am not preparing tea I am not preparing tea अब देखिए टी हमारा यह आगया जाएगा object है आगया आगया टी हमारा singular है तो is अब not वाला आगर है तो not आएगा पहले being बाद में आएगा is not being prepared की third form prepared by I को हम change करेंगे मी में me he is not being prepared by me ठीक है not आपका being के बाद नहीं आएगा पहले आएगा is not being ठीक है next हमारा है he is waiting for me he is waiting for me अब देखिए मी है object है यह तो as it is तो आएगा नहीं मी को हम change करतें आई में तो आई आई के साथ आपका एहमा आता है एहमा जाएगा I am being wait की third form waited for by him ठीक है he को आपका हमने change कर दिया him के अंदर okay next है आप देखिए यह आपका interrogative sentence दे रखा है are you taking the examination क्या तो मैं examination ले रहे हो तो क्या होगा इसका अब देखे आर का आर तो आपका UK according आया लेकिन हमें पता आप जो इसका passive बनेगा ना वो भी आपका interrogative ही बनेगा हमें पता जो the examination है यह क्या है आपका singular है तो इसके साथ आपकी is आएगी तो हम is से start करेंगे is अब आपका object the examination अब being लगेगा यहाँ पर ठीक है is the examination being take की third form taken by और यह you okay इसको एक बार दुबारा बता देती हूँ are you taking the examination क्या आप examination ले रहे हैं तो यह आर तो आपका UK according आया लेकिन यह हमारा examination क्या singular है तो हमें जो passive बनाना वो भी आपका interrogative ही होगा तो examination singular है means यहाँ पर is आया तो is the examination being taken take की third form taken by you okay next हमारा है are the boys reading the book are the boys reading the book अब are हमारा किस के साथ आया the boys के साथ लेकिन the book आपका क्या है singular है then हमारा is आएगा तो is the book being आएगा is the book being read की third form ready होती है by the boys यह आपका object ठीक है next है आपका why is the teacher punishing the student why is the teacher punishing the students अब यह भाई आपका यही रहेगा इसमें कोई change नहीं आएगा ठीक है तो भाई आगया अब इस तो हमारा teacher के according आया the students के according हमारा आ रहेगा तो why are the students उसके बाद आपका same being punished की third form punished by the teacher यह teacher आजएगा ठीक है वाई इस दा अब देखें भाई वाले को इद्धान से सुनिए अब यह हमारा as it is रहना है यह जो भाई हमारा यह as it is रहेगा आगे ही सिरफ पीछे का जो हमारा होगा तो इसमें changes होगा teacher के साथ इस आना था अब the students हमारे plural है तो it means आ रहेगा तो why are the students being punished by the teacher okay बहुत ही easy है कोई मुश्किल नहीं है प्रैक्टिस से आप बहुत ही अच्छे से कर सकते हैं next आपका है where is sita cooking food where is sita cooking food where आपका as it is रहेगा sita singular थी तो यह भी आपका is आ गया ठीक है आप food भी हमारा singular है then is food where is food being cooked cook की third form cooked by sita यह नाम का first letter capital होता है तो sita okay जो डबलो एच फैमिली के हैं सिर्फ इसमें हम क्या करेंगे as it is लिख देंगे इनको हम ठीक है और आगे का हमारा change होगा okay next आपका है are you watering the plants यह और एक है आपका why are you wasting your time यह दो sentence मैंने आपको दिये हैं यह आपके लिए homework है आपको मुझे करके और comment section में भेजना है देखती हूं आपको कितना समझ में आया है और कितना नहीं I hope आपको समझ में आया है वीडियो अच्छी लगी है तो please like share and subscribe मिलते हैं next वीडियो में next part के साथ thanks for watching and bye